कि Shahnawaz Hussain वो बीजेपी के नेता हैं जो पिछली बार यानी बीजेपी और जेडीयू के साथ सरकार में मंत्री भी रहे लेकिन कम समय के लिए। नतीजे आ गए हैं, मुकाबला बराबर कर रहा है, लेकिन जो बीजेपी कह रही थी कि हम दोनों सीट पर जीतेंगे, जनादेश इस बार सम्मान नहीं करेगी, उसका क्या हुआ?
नहीं, ये तो बड़ी खुशखबरी हमारे लिए है कि गोपालगंज में जदयू राजद के मिलने के बावजूद, महागठबंधन होने के बावजूद भारतीय जनता पार्टी का कमल खिला है। जदयू राजद मिलकर महागठबंधन कर, गठबंधन करके भी वो भारतीय जनता पार्टी को नहीं हरा पाए। एक साफ संदेश है। जहां तक मोकामा का सवाल है, मोकामा में बिहार सरकार और वहाँ छोटे सरकार, अनंत सिंह जी निर्दलीय भी लड़ते हैं तो जीत जाते हैं, लेकिन भारतीय जनता पार्टी ने जदयू राजद के समर्थन के बावजूद उनका मार्जिन घटा दिया और हम लोग वहाँ कड़ा मुकाबला हमने दिया है। तो ये जो लोग बहुत पॉलिटिकल पंडित जो कह रहे थे कि जदयू राजद मिल जाएंगे, महागठबंधन हो गया, फिर बीजेपी का क्या होगा, उनके लिए आज संदेश है कि देखिए दोनों मिलकर भी भारतीय जनता पार्टी को गोपालगंज में नहीं हरा सके। हमारी एक सीट थी, हम वापस आए। और जहां तक मोकामा का सवाल है, वहां तो वो निर्दलीय भी जीतते थे, फिर भी हम पहली बार लड़े। हर बार वो सीट गठबंधन में हम देते थे जदयू को। बहुत दिन बाद भारतीय जनता पार्टी वहां 25 साल बाद, 27 साल बाद चुनाव लड़ी और वहां भी हमने मजबूत मुकाबला दिया है। आगे कुरहनी का चुनाव होगा, वो भी हम जीतेंगे। लोकसभा का चुनाव जब होगा तो हम सारी सीटें जीतेंगे।
दो बातें देखिए Shahnawaz Hussain जी, एक तो गोपालगंज में आपका जो मार्जिन है वो काफ़ी कम हो गया है, बहुत कम, मेरे ख्याल से अभी तक जो है वो
तो महा महागठबंधन करने के बावजूद हमें हरा नहीं पाए ना वो वो तो ओवर कॉन्फिडेंट थे।
ठीक है, तो ठीक है, गोपालगंज में मार्जिन कम हो गया। और दूसरा जो आप कह रहे हैं मोकामा में छोटे सरकार बाहुबली है, इसलिए बीजेपी ने किसको उतारा था? सूरजभान सिंह की पत्नी को।
नहीं, हमने तो एक महिला उम्मीदवार खड़ा किया था और बीजेपी के सिंबल से लड़ाया था और वहां पर हम लोग ताकत से लड़े, हर बूथ पर जाकर लड़े।
मतलब इतनी ताकत से लड़े कि तमाम जो आपके स्टार प्रचारक हैं पूरी ताकत झोंक दी, रवि किशन, निरहुआ, मनोज तिवारी, सब के सब गए।
हाँ, सब गए, हम लोग गए। नहीं नहीं, देखिए वो
आप लोगों ने ये भी कहा कि पोलिंग एजेंट यहाँ पर नहीं पहले दिखते थे, इस तरीके का इलाका था।
जी ऐसा ही इलाका था। इस बार हर जगह पोलिंग एजेंट भी बैठे, हर जगह मजबूत लड़ाई भी हुई और फिर भी वो चालीस हजार से तीस हजार से जीतते थे। हम लोगों ने वहां पर जाकर एक मजबूत लड़ाई दी है। आज का संदेश तो साफ है ना कि महागठबंधन होने के बावजूद आप हमें नहीं रोक पाए। कहते हैं ना, रोक सके तो रोक लो, भाजपा आई रे। तो हम हमें तो नहीं रोका जा सका। हम तो कितनी ताकत लगाई होगी, पूरी सरकार, पूरी मशीनरी लगी, तब भी भारतीय जनता पार्टी को गोपालगंज में कोई चुनाव जीतने से नहीं रोक सकी। और मोकामा का चुनाव तो एकदम अलग चुनाव होता है, उस चुनाव में भी एक मजबूत चुनौती भारतीय जनता पार्टी ने वहां पर दी और मजबूती से लड़ाई लड़ी। इससे साफ संदेश है कि बिहार में जो जदयू राजद का महागठबंधन ऊपर तो हो गया है, लेकिन नीचे जमीन पर कहीं नहीं है, कार्यकर्ताओं का दिल नहीं मिला है। दल मिल गए हैं लेकिन दिल नहीं मिला है जदयू राजद का। और आप जान रहे हैं कि गोपालगंज इसका लिटमस टेस्ट है इस गठबंधन का।
कि आप लोग लगातार जो कैंपेनिंग कर रहे थे मोकामा में, तो आप खुद चुनाव प्रचार में गए थे और आप लोगों ने जो कैंपेन चलाया बाकायदा कि ए के फोर्टी सेवन के मामले में अनंत सिंह जो है वो जेल में है, बाहुबली हैं, वहां पर डर है, भय है, जनता के बीच बड़ा भय का माहौल है, लेकिन उसका क्या हुआ?
देखिए देखिए हमने डर भय निकाल दिया है, चुनाव नहीं निकाल पाए। लेकिन मोकामा का जो डर भय था, जो नहीं, वहां पे तो देखिए, वहां तो वहां तो हारे हैं ना उस सीट पे, लेकिन वो सीट तो अनंत सिंह जी जब निर्दलीय भी लड़ते थे तो जीतते थे, तो उस सीट पर भारतीय जनता पार्टी इतनी ताकत से लड़ी और जीती और मार्जिन भी उनका कम कर दिया।
हार एक्सेप्ट कर रहे हैं ना? बीजेपी अनंत सिंह के किले को भेद नहीं पाई शाहनवाज जी, आप जनादेश ने जो आपको दिया है मैंडेट, हाँ बोलिए।
नहीं, देखिए, एक एक चुनाव था महागठबंधन के खिलाफ गोपालगंज में, और एक चुनाव था अनंत सिंह जी जो छोटे सरकार कहलाते हैं उनके खिलाफ था मोकामा के अंदर, और वहां भी हमने उनके साथ, अनंत सिंह के साथ जदयू, राजद, कांग्रेस सब लोग मिलकर भी वो उस सीट पर हमने डर और भय को निकाल दिया।
आपके साथ आपको लेकर के भी तो सहयोग, जो विपक्ष में सहयोगी पार्टी जेडीयू की, वो कह रही है कि चिराग पासवान साथ आ गए, आपको जरूरत पड़ गई चिराग की, आसपास के क्षेत्र में उनका प्रभाव है, सहानुभूति वोट मिला, इन सब वोटों के चलते आप गोपालगंज जीत गए।
चिराग चिराग पास नहीं नहीं, वो वो कुछ भी कहें, लेकिन ये सही है कि चुनाव में जब लड़ाई होती है तो हम पूरी ताकत लगाते हैं, हम कोई सीट कमजोरी से थोड़ी लड़ते हैं। और ये संदेश तो चला ही गया है कि अब महा कितना गठबंधन कर लो, भारतीय जनता पार्टी को कोई बिहार में नहीं रोक सकता।
इसका क्या असर पड़ेगा चुनाव में?
नहीं, आने वाले दिनों में लोकसभा का चुनाव होगा और लोकसभा में यह संदेश चला गया कि कितना आप गठबंधन कर लें, भारतीय जनता पार्टी को बिहार में कोई रोक नहीं सकता। जदयू राजद मिल भी जाएं, एक दल हो जाएं, लेकिन जीतेगी भारतीय जनता पार्टी।